नमस्कार, डेली Editorial Analysis से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज जो टॉपिक हमने लिया है वह मुख्य रूप से है एक article, और इस article को हमने लिया है द हिंदू न्यूज़पेपर से, और इसका नाम है या इसका शीर्षक है the stormy Red Sea the complexities of global event, और यह हमारे जीएस पेपर टू में इंटरनेशनल रिलेशन के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। अब इससे संबंधित क्या प्रश्न हो सकता है, क्योंकि प्रश्न जानना बड़ा जरूरी है। प्रश्न है कि इजराइल हमास युद्ध में किसी तीसरे पक्ष को शामिल होने से रोकने के लिए वैश्विक व्यवस्था को सामूहिक रणनीति पर क्यों कार्य करना होगा। तो शब्द सीमा दो सौ है, तो अगर आप लिखने का प्रयास करना चाहें तो आप इसका जवाब भी लिख सकते हैं। लेकिन अब जो हम आगे इस पूरे के पूरे article का विस्तार देखेंगे वह इस प्रश्न को केंद्र बिंदु रखकर करेंगे या उसे ध्यान में रखकर करेंगे। चलिए देखते हैं अब हम इस article का विस्तार। सबसे पहले हम यहां समझते हैं कि हूती हैं कौन। तो जो हूती हैं उनका संबंध यमन से है, और ये रहा यमन मैप में हमें दिख रहा है यहां पर। और यमन अगर बात करें तो यह एक इस्लामिक देश है और इसमें दोनों मतलब शिया और सुन्नी रहते हैं। लेकिन जो सुन्नी की आबादी है वह शिया के मुकाबले काफी ज्यादा है। वह इसलिए क्योंकि यमन की कुल आबादी का साठ फीसदी जो है वो सुन्नी मुसलमान है, जबकि शिया की आबादी करीब पैंतीस फीसदी है। इस कारण शिया और सुन्नी इन दोनों के बीच लंबे समय से यमन में विवाद चलता रहा है, और इसी में शियाओं की आवाज को मजबूत करने के लिए, उन आवाज को सामने लाने के लिए उन्नीस सौ नब्बे के दशक में शिया मुस्लिमों ने एक विद्रोही संगठन बनाया और उसको नाम दिया हूती या हौसी, और उसको बनाया हुसैन बदरुद्दीन अल हूती ने। और इनके नेतृत्व में इस संगठन ने तत्कालीन राष्ट्रपति अली अब्दुल्ला सालेह और यमन सरकार के खिलाफ लड़ाई लड़ी। तो ये लड़ाई चल ही रही थी, लेकिन साल दो हज़ार चार में क्या हुआ कि यमन की सेना ने हुसैन बदरुद्दीन अल हूती को मार गिराया। उसके बाद नेतृत्व संभाला इनके बेटे ने। तब से लेकर दस साल के अंदर यह संगठन इतना मजबूत हो गया कि दो हज़ार चौदह ईस्वी में यमन की राजधानी सना पर कब्जा कर लिया और तब से वहां पर हूती विद्रोहियों का ही कब्जा है। अब जरा हम अगर यमन की स्थिति देखें, ये देखिए, ये है यहां पर यमन जो कि हम देख चुके हैं, यहां पर ये है सना और यहां पर ये है रेड सी। अब यहां से होती है कहानी की शुरुआत। देखिए, अक्टूबर में इजराइल पर हमास के आतंकवादियों ने हमला किया और इस हमले के बाद इजराइल ने हमास के आतंकवादियों को मार गिराना शुरू किया। उसके बाद से अलग-अलग इस्लामिक देशों में इजराइल को लेकर प्रतिक्रिया प्रारंभ हुई और उसी में हूती मिलिशिया ने यह घोषणा की कि वह गाजा के लोगों का समर्थन करने के लिए या फिलिस्तीन के लोगों का समर्थन करने के लिए युद्ध में शामिल होगा। अब जो हूती हैं कहां पर हैं? वो यमन में है। और ये हैं क्या? ये है शिया। और ईरान क्या है? वह भी एक शिया मुल्क है। तो ईरान हूतियों को मदद देता है और उसको समर्थन देता है। तो यहां पर दो एंगल आए, एक तो जो हूती हैं वो इजराइल के खिलाफ संघर्ष की बात कर रहे हैं, और चूंकि हूतियों को समर्थन है ईरान का, तो यहां ईरान भी इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है। अब इससे क्या होगा कि इससे यह जो लाल सागर है या जो रेड सी है, जो एक महत्वपूर्ण जलमार्ग है, जो स्वेज नहर से भी जुड़ा हुआ है, यह प्रभावित होगा या संघर्ष के बीच में आ गया। और स्वेज नहर की अगर हम बात करें तो क्या विशेषता है स्वेज नहर की, तो यह पश्चिम और पूरब इन सभी के बीच में जो व्यापार होता है उस व्यापार का लगभग 15% व्यापार स्वेज नहर से होता है, स्वेज कैनाल से होता है। अब जरा हॉर्मुज जलडमरू मध्य की भौगोलिक स्थिति देखिए तो यह किससे किससे घिरा हुआ है, तो यह ईरान, इराक, सऊदी अरब, यूएई, ओमान, कतर, बहरीन, तो इन सारे देशों से कहीं ना कहीं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज घिरा हुआ है। लेकिन इसे एक राजनीतिक अवरोधक बिंदु के रूप में देखा जाता है, इसीलिए इसका एक बेहतर विकल्प के रूप में कौन है, वह है लाल सागर। वहीं अगर हम सऊदी अरब की बात करें तो सऊदी अरब का एक महत्वपूर्ण शहर है जिसे फ्यूचरिस्टिक सिटी के रूप में सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान इसका विकास कर रहे हैं और यह भी कहां पर स्थित है, यह भी लाल सागर पर स्थित है और यहां से भारी मात्रा में तेल भी बाहर भेजा जाता है। तो कुल मिलाकर यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि लाल सागर की जो प्रमुखता है उसको देखते हुए इस पर कहीं ना कहीं एक्शन लेने की जरूरत है, क्योंकि जिस तरीके से हूती हमास के समर्थन करने की बात कर रहे हैं और जिस तरीके से वो कार्य कर रहे हैं उसके लिए भी यह काफी जरूरी है। और कार्य कैसे कर रहे हैं वो देखिए, नवंबर के मध्य में इन्होंने क्या किया कि इन्होंने एक वीडियो जारी किया, इसमें यह दिखा कि हूती आतंकवादियों ने एक हेलीकॉप्टर में एकदम हथियारबंद लोगों के साथ एक मालवाहक जहाज पर हमला किया और उस जहाज को अपने कैप्चर में ले लिया। तो अब यहां पर यह है कि यह जो जहाज है उनका यह कहना है कि यह इजराइल से संबंधित था और इस यह जहाज लाल सागर से भारत की ओर यात्रा कर रहा था। उसके बाद की घटना यहां पर यह हुई कि नवंबर के बाद से हूती आक्रमणकारियों ने लगातार उस रास्ते में जो भी वाणिज्यिक जहाज हैं या जो भी कमर्शियल शिप है उस पर उन्होंने अपने हमलों की संख्या तेज कर दी है और दैनिक आधार पर वहां पर हमले किए जा रहे हैं। अगर हूतियों के पास अस्त्र शस्त्र की बात करें तो उनके पास हजार किलोमीटर तक की मारक क्षमता वाली टॉर्पीडो और मिसाइलों सहित सैन्य क्षमता का एक विविध मिश्रण है उनके पास। और 2022 तक हूतियों के शस्त्रागार में आठ अलग अलग प्रकार की मिसाइलें शामिल हो चुकी थी, जबकि शुरुआत में अगर हम देखें तो केवल उनके पास तीन थी और उनकी रेंज कितनी थी, 50 किलोमीटर से कम। मतलब हम बात करें 1990 के दशक में। तो जब से हूती ने अपनी कहानी शुरू की तब से लेकर अभी तक हम देखें तो उनके शस्त्रागार में हथियारों की संख्या काफी बढ़ चुकी है। इसी को देखते हुए संयुक्त राज्य अमेरिका ने ड्रोन और मिसाइलों के रूप में खतरों का मुकाबला करने के लिए लाल सागर की ओर से सैन्य क्षमता तैनात करने वो सबसे आगे रहा है, जिसमें अब लंबी दूरी की मिसाइलों सहित समूह के सैन्य कैडर द्वारा प्रत्यक्ष संचालन उसमें शामिल है। और ठीक एक दिन पहले ही संयुक्त राज्य अमेरिका ने हूतियों के कई ड्रोनों को मारकर गिराया है। फिर आगे देखिए, अमेरिका अब यह कर रहा है कि अपने जो प्रमुख साझेदार हैं कौन-कौन, एक तो यमन, फिर जिबूती और इरिट्रिया, जो कि आप मैप में देख रहे हैं, यह है यमन, यह है जिबूती और यहां पर यह इरिट्रिया। और जिबूती की बात यहां पर यह है कि जिबूती एक ऐसा देश है जहां पर अमेरिका, चीन, जापान, इटली, फ्रांस, इन सब के यह सैन्य ठिकानों की मेजबानी करता है। तो अमेरिका की इन तीन साझेदारों की यहां पर बात हो रही है, यमन, इरिट्रिया और जिबूती की। तो अमेरिका ने यह बात कही है कि इन सब के पास जो मौजूद है यह बॉब अल मंदेब, तो यहां पर बहुराष्ट्रीय टास्क फोर्स तैनात किया जाए, मतलब अलग-अलग देशों से मिलकर एक टास्क फोर्स को गठन किया जाए और यहां पर उसको तैनात किया जाए। लेकिन चूंकि यहां पर अगर जियोपॉलिटिकल कॉम्प्लेक्सिटीज की बात करें या भू राजनीतिक जटिलता की बात करें तो वो काफी ज्यादा है और अगर ऐसा किया जाता है तो यह और बढ़ जाएगा और यह बात जानता है सऊदी अरेबिया। इसीलिए सऊदी अरेबिया ने अमेरिका को यह कहा है कि वह सीधे कोई भी सैन्य कार्रवाई इस क्षेत्र में ना करे, नहीं तो क्या होगा कि यहां की जो भू राजनीतिक स्थिति है वह और भी जटिल हो जाएगी। और यहां पर यह है कि सऊदी अरेबिया इसलिए यह बात कह रहा है क्योंकि सऊदी अरब 2015 में यमन में हूती के खिलाफ उसने युद्ध शुरू किया था और अभी भी यह कहीं ना कहीं चल रहा है। लेकिन अगर हम 2023 की शुरुआत की बात करें, चीन ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक महत्वपूर्ण कार्य किया। वह कार्य यह किया कि उसने सऊदी अरब और ईरान के बीच में मध्यस्थता की और उसी मध्यस्थता के आधार पर अब यहां पर यह हो रहा है कि सऊदी कहीं ना कहीं हूतियों के साथ भी बातचीत कर रहा है ताकि जो लगातार 15 से युद्ध चल रहे हैं उसमें कमी आ जाए और शांति बहाल हो जाए। अब एक अनुसंधान संस्थान है जो मध्य पूर्व से संबंधित है, उसका नाम है अरब बैरोमीटर। तो उसके द्वारा प्रस्तुत एक हालिया आंकड़ों के अनुसार मौजूदा गाजा संकट पर बीजिंग का जो संतुलित रुख रहा है उसने कहीं ना कहीं अमेरिका की स्थिति को कमजोर किया है और चीन की स्थिति को काफी मजबूत किया है, क्योंकि अमेरिका के द्वारा इजराइल सेना को सहायता दी गई जबकि बीजिंग ने या चीन ने अपना संतुलित रवैया अख्तियार किया है। तो इसलिए मध्य पूर्व के देश में कहीं ना कहीं चीन की स्थिति अमेरिका की तुलना में काफी मजबूत रही है और अरब देशों के बीच चीन को लेकर एक सकारात्मक प्रतिक्रिया दिखी है। अब इन सब के बीच में एशियाई अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ सकता है? तो ऐसा है कि अगर लाल सागर में सुरक्षा में कमी होती है तो इसका वैश्विक प्रभाव तो होगा ही होगा, लेकिन इसका एशियाई देशों पर भी प्रभाव पड़ेगा और उसमें चार ऐसे देश हैं जिन पर ज्यादा प्रभाव पड़ेगा, भारत, जापान, दक्षिण कोरिया और चीन। और उसमें भी अगर हम चीन को छोड़कर ये जो तीन देश हैं उस पर ज्यादा प्रभाव पड़ेगा। अब कैसे वो देख लीजिए। जब फारस की खाड़ी में अव्यवस्था फैली थी और एक तनाव उत्पन्न हुआ था अमेरिका और ईरान के बीच में, तब उस स्थिति में भारत ने ऑपरेशन संकल्प चलाया। हालांकि उस ऑपरेशन संकल्प में ओमान के द्वारा भारत की मदद की गई थी, जहां पर भारतीय नौसेना ने भारत के ध्वज से सजे हुए जहाजों को एस्कॉर्ट किया था और एस्कॉर्ट किया था जो तेल टैंकर थे उनको, उस तेल टैंकर को उस क्षेत्र से भारत की ओर ले जाना था। जापान और दक्षिण कोरिया को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा और ईरान के साथ इनके संबंध काफी तल्ख हो गए थे, काफी तीखे हो गए थे। तो ऐसी स्थिति में अगर अमेरिका यह कहता है कि सभी साझेदार एकजुट हो जाएं और मिलकर इस क्षेत्र में जो तनाव है उसका मुकाबला करें, तो यह अतार्किक नहीं है। लेकिन सवाल यहां पर यह उठता है, क्या इस तरह के पहले के कोई प्रयास हुए हैं? जी हां, इस तरह के पहले के प्रयास हुए हैं। वह यह था कि जो तटीय पूर्वी अफ्रीका है, खासकर सोमालिया के आसपास, तो समुद्री डकैती के मुद्दे को संबोधित करने के लिए कई देश एक साथ सामने आए। जैसे कि 2012 में भारत अदन की खाड़ी में समन्वित संयुक्त गश्त के लिए चीन, जापान और दक्षिण कोरिया के साथ शामिल हुआ और उसके बाद सभी राज्यों ने या सभी देशों ने बारी-बारी से इन गश्तों का नेतृत्व किया। लेकिन 2012 और 2023 में काफी फर्क है, क्योंकि अब वैश्विक भू राजनीति बहुत अलग दिखती है और अलग इस रूप में भी दिखती है कि 2012 का चीन और 2023 का चीन काफी अलग है और ऐसा नहीं लगता है कि चीन किसी भी बहुपक्षीय गतिविधि में अपने आप को शामिल करेगा, खासकर तब जबकि अरब राज्यों में उसकी अपनी एक अलग पैठ बन चुकी है। लेकिन यहां पर महत्वपूर्ण क्या है, तीन देशों की बात हो रही है। वो तीन देश कौन-कौन है? भारत, जापान और दक्षिण कोरिया। तो इनमें क्षेत्र से तेल और गैस के शुद्ध आयातकों के रूप में आम सुरक्षा चिंताएं इनमें बनी हुई है। इसलिए इन देशों को रणनीतिक और गतिशील रूप से पश्चिम एशियाई सुरक्षा में हितधारकों के रूप में अपने आप को शामिल करना होगा। मतलब यहां पर है कि जो अमेरिका के द्वारा प्रस्ताव दिया गया है उसमें खुद को शामिल करना होगा। और एक महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि कहीं ना कहीं अगर हूथी इसमें शामिल होते हैं, हमास इसमें शामिल होते हैं, तो ये एक नॉन स्टेट एक्टर्स हैं। मतलब यहां पर है कि वैश्विक भू राजनीतिक व्यवस्था में वर्तमान में हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि नॉन स्टेट एक्टर्स की भूमिका काफी बढ़ती चली जा रही है। इस स्थिति में हर एक देश को अपने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की गणना में इस बात को ध्यान में रखना होगा कि गैर राज्य उग्रवादी तत्व राजनीतिक और सैन्य रूप में जिस हिसाब से मजबूत हो रहे हैं उसको कैसे टैकल करना है। इसीलिए मौजूदा जो विश्व की चुनौतियां हैं उसका समाधान करने के लिए भारत जैसे देशों को अधिक प्रगतिशील, फुर्तीला, व्यवहारिक विकास और शक्ति की तैनाती को स्वीकार करना होगा। तो इस प्रकार डेली Editorial Analysis से संबंधित आज के वीडियो को हम यहीं पर विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.